Drishti IAS के ऑडियो आर्टिकल प्रोग्राम में आपका स्वागत है। आज का हमारा आर्टिकल द इंडियन एक्सप्रेस में प्रकाशित खबरें, What is the International Court of Justice और ICJ has ordered an end to invasion of Ukraine के सम्मिलित सारांश पर आधारित है। इस आर्टिकल में टीम दृष्टि के इनपुट्स भी शामिल हैं। यह ऑडियो आर्टिकल सामान्य अध्ययन प्रश्न पत्र दो के अंतर्राष्ट्रीय संबंध खंड से जुड़ा है। तो आइए आर्टिकल की शुरुआत करते हैं। ICJ की प्रासंगिकता पर सवाल क्यों?
हमारे वीडियो अंग्रेजी में देखने के लिए फॉलो करें हमारा ही दूसरा YouTube channel Drishti IAS English.
हाल ही में शुरू हुए रूस यूक्रेन युद्ध ने दुनिया को कई प्रकार के संकट की ओर धकेल दिया है। यूक्रेन पर रूसी हमले ने यूक्रेन के कई शहरों को बेहद नुकसान पहुंचाया गया है। इसलिए रूसी हमले से आहत यूक्रेन ने इसकी शिकायत ICJ यानी International Court of Justice में की और इस हमले को तत्काल रोकने के लिए रूस को आदेश देने की अपील की। मामले पर सुनवाई करते हुए कोर्ट ने रूस को यूक्रेन पर अपने आक्रमण को निलंबित करने का आदेश दिया है। हालांकि रूस न केवल सुनवाई से गायब रहा, बल्कि कोर्ट के आदेश को मानने से भी इनकार कर दिया। मतलब ये कि रूस ने कोर्ट के आदेश को अनसुना किया और वो यूक्रेन में अपने अभियानों को जारी रखे हुए हैं। ऐसे में सवाल है कि क्या ICJ अपनी प्रासंगिकता खो चुका है? सवाल है कि क्या संयुक्त राष्ट्र का यह निकाय अंतर्राष्ट्रीय शांति को कायम रखने के उद्देश्यों पर खरा नहीं उतर रहा? इन सवालों की एक वजह यह भी है कि हालिया मामला कोई पहली मिसाल नहीं है। इससे पहले भी कोर्ट के आदेशों को नजरअंदाज किया जा चुका है। ऐसे में सवाल है कि जो अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय पहले ही कई समस्याओं से घिरा हुआ है, वो अंतर्राष्ट्रीय समस्याओं का समाधान कैसे कर पाएगा? इसलिए आज के इस आर्टिकल में हम अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय से जुड़े तमाम पहलुओं पर बात करेंगे। जानेंगे कि इसके काम करने के क्या तौर तरीके हैं। इसमें भारत की उपस्थिति को भी देखेंगे। साथ ही इसकी प्रासंगिकता पर विस्तृत चर्चा करते हुए एक मुकम्मल नतीजों पर भी बात करेंगे। तो आइए सबसे पहले ICJ के बारे में बात करते हैं। ICJ संयुक्त राष्ट्र यानी यूएन का प्रमुख न्यायिक अंग है, जिसे जून 1945 में संयुक्त राष्ट्र के चार्टर द्वारा स्थापित किया गया था।
अपनी स्थापना के बाद इसने अप्रैल 1946 में काम करना शुरू किया। यह अंतर्राष्ट्रीय न्याय के स्थायी न्यायालय यानी Permanent Court of International Justice PCIJ का उत्तराधिकारी है, जिसे लीग ऑफ नेशंस के जरिए अस्तित्व में लाया गया था। गौरतलब है कि द्वितीय विश्व युद्ध के बाद राष्ट्र संघ और पीसीआईजे को क्रमशः संयुक्त राष्ट्र और ICJ द्वारा प्रतिस्थापित किया गया था। पीसीआईजे को औपचारिक रूप से अप्रैल 1946 में भंग कर दिया गया। ICJ का मुख्यालय नीदरलैंड्स के शहर द हेग में स्थित है। इसके मुख्यालय के संदर्भ में एक रोचक तथ्य यह है कि यह संयुक्त राष्ट्र के छह प्रमुख अंगों में से केवल एक ऐसा अंग है जिसका मुख्यालय न्यूयॉर्क शहर में स्थित नहीं है। पीसीआईजे के अंतिम अध्यक्ष और अल सल्वाडोर के न्यायाधीश जोस गुस्तावो ग्यूरेरो को ICJ के पहले अध्यक्ष बनने का गौरव प्राप्त हुआ। इस न्यायालय के समक्ष सबसे पहला मामला यूनाइटेड किंगडम द्वारा अल्बानिया और कोर्फू चैनल में घटनाओं के खिलाफ लाया गया था। हमारे लिए यह बात जान लेना जरूरी है कि अंतर्राष्ट्रीय आपराधिक न्यायालय यानी ICC अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय यानी ICJ से अलग है। ICC एक स्वतंत्र संगठन है जो संयुक्त राष्ट्र का हिस्सा नहीं है, जबकि ICJ संयुक्त राष्ट्र का एक महत्वपूर्ण अंग है। हालांकि ICC और संयुक्त राष्ट्र एक दूसरे के साथ मिलकर ही काम करते हैं। एक अन्य अंतर इनकी सदस्य संख्या को लेकर देखा जा सकता है। मौजूदा वक्त में जहां ICC में 123 सदस्य हैं, वहीं ICJ में सदस्यों की संख्या एक सौ तिरानवे है। ICC से जुड़ा एक तथ्य यह भी है कि अमेरिका जैसे कुछ देश कभी भी ICC का हिस्सा नहीं रहे। दिलचस्प बात यह है कि भारत भी ICC का हिस्सा नहीं है। ICJ में 15 जज होते हैं जिन्हें संयुक्त राष्ट्र महासभा और सुरक्षा परिषद द्वारा 9 साल के लिए चुना जाता है। निर्वाचित होने के लिए एक उम्मीदवार को दोनों निकायों में बहुमत प्राप्त करना होता है। इस न्यायालय का एक तिहाई भाग हर तीन साल में चुना जाता है। इस न्यायालय के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष गुप्त मतदान द्वारा तीन साल के लिए चुने जाते हैं। इस न्यायालय का एक नियम यह भी है कि इसके न्यायाधीश पुनः निर्वाचित हो सकते हैं। इस न्यायालय का प्रमुख काम अंतर्राष्ट्रीय कानून के अनुसार दो या दो से अधिक देशों के बीच के कानूनी विवादों को सुलझाना है। इसी के साथ यह न्यायालय संयुक्त राष्ट्र के अंगों और विशेष एजेंसियों द्वारा मांगे जाने पर कानूनी मसलों पर सलाह भी देता है। इसके न्यायाधीशों को अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के प्रशासनिक अंग द्वारा सहायता प्रदान की जाती है। इसकी आधिकारिक भाषाओं में अंग्रेजी और फ्रेंच शामिल है।
संयुक्त राष्ट्र के सभी सदस्य ICJ कानून के पक्षकार होते हैं। हालांकि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर विवादों के मामले में यह स्वतः संज्ञान नहीं ले सकता। इसे अधिकार क्षेत्र तभी मिलता है जब दोनों पक्ष इसके लिए सहमत हों। एक महत्वपूर्ण बात यह भी है कि ICJ का निर्णय अंतिम और तकनीकी रूप से किसी मामले के पक्षकारों पर बाध्यकारी होता है। अब अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय से जुड़ी भारत की यात्रा को जानते हैं। असल में अब तक चार भारतीयों को ICJ के सदस्य के रूप में काम करने का मौका मिला है। अगर इसमें सदस्य रहे भारतीयों के बारे में एक नजर डालें तो सबसे पहला नाम सर बेनेगल राव का आता है, जो भारत की संविधान सभा के सलाहकार भी थे। इन्होंने उन्नीस सौ बावन से तिरपन में अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में सदस्य के रूप में अपना दायित्व निभाया। अगला नंबर भारत के पूर्व मुख्य चुनाव आयुक्त नागेंद्र सिंह का है, जिन्होंने न्यायालय में उन्नीस सौ छिहत्तर से उनासी तक उपाध्यक्ष और उन्नीस सौ पिचासी से अट्ठासी तक अध्यक्ष के रूप में अपनी सेवाएं दी। भारत के पूर्व मुख्य न्यायाधीश आर एस पाठक ने वर्ष उन्नीस सौ नवासी से उन्नीस सौ इक्यानवे इस कोर्ट में अपनी सेवाएं दी। वर्तमान में न्यायमूर्ति दलवीर भंडारी ICJ में 2012 से अपनी सेवाएं दे रहे हैं। भारत छह मौकों पर ICJ में पक्षकार रहा है। इनमें चार मौके ऐसे आए जब भारत के खिलाफ पाकिस्तान पक्षकार रहा है, जैसे कि आईसीएओ परिषद के क्षेत्राधिकार से संबंधित अपील, पाकिस्तानी युद्धबंदियों का परीक्षण, 10 अगस्त 1999 की हवाई घटना आदि। अब सवाल है कि आए दिन इस कोर्ट की प्रासंगिकता पर सवाल क्यों खड़े होते हैं। दरअसल इस कोर्ट द्वारा दिया गया निर्णय पक्षकारों के लिए अंतिम रूप से बाध्यकारी तो होता है, लेकिन उसके निर्णयों पर कहीं भी अपील का प्रावधान नहीं है। दूसरी ओर कोर्ट के पास ना तो स्वतः संज्ञान के जरिए कोई मामला खुद चलाने की आज़ादी है और ना ही अपने फैसले को लागू कराने का कोई तंत्र। इसकी एक अन्य विफलता पर्यावरण, आतंकवाद और मानव तस्करी से जुड़े मसलों पर इसका अधिकार क्षेत्र का ना होना है। वैसे इस न्यायालय का कोई भी अधिकार क्षेत्र नहीं है, बल्कि यह पक्षकारों के विवादों को अंतर्राष्ट्रीय कानूनों से ही सुलझाने का प्रयास करता है। एक अन्य पहलू यह भी है कि कई देशों ने इस न्यायालय द्वारा दिए गए फैसलों को न केवल मानने से इनकार किया है, बल्कि इसकी कार्य प्रणाली पर भी सवालिया निशान लगाए हैं। मसलन 2018 में अमेरिका ने ईरान के मामले पर अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के उस निर्णय को मानने से इनकार कर दिया जिसमें ईरान को मानवीय और नागरिक आपूर्ति के निर्यात के लिए अमेरिकी प्रतिबंधों में छूट की अनुमति दी गई थी। हालिया मामले का हमने पहले ही जिक्र किया कि रूस ने यूक्रेन संकट पर कोर्ट के सामने उपस्थित होने से ही इनकार कर दिया। इसके अलावा इस न्यायालय पर यह भी आरोप लगता रहा है कि वैश्विक स्तर पर आम लोगों के लिए यह सर्वोच्च वैश्विक न्यायालय के रूप में काम नहीं करता है। कहा जाता रहा है कि यह आपराधिक न्यायालय के रूप में काम नहीं करता और ना ही युद्ध अपराध जैसे मसलों पर सुनवाई करता है।
इससे इतर अक्सर यह भी देखा जाता है कि ICJ में मामले पाँच पाँच सालों तक लंबित रहते हैं। हालाँकि ऐसा नहीं है कि इस कोर्ट ने द्वितीय विश्व युद्ध के बाद कोई महत्वपूर्ण निर्णय नहीं सुनाया है। इस न्यायालय ने अपने निर्णयों से वैश्विक शांति स्थापित करने का काम किया है। इसके हालिया वर्षों में दिए गए फैसलों पर एक नजर डालें तो भारत और पाकिस्तान के बीच Kulbhushan Jadhav मामले में इस न्यायालय का निर्णय मील का पत्थर माना जाता है। इस मामले में न्यायालय ने फैसला दिया था कि पाकिस्तान पर अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर गलत कामों को रोकने का अंतर्राष्ट्रीय दायित्व बनता है। इसलिए जाधव को उनके अधिकारों के बारे में सूचित किए जाने के साथ भारतीय राजनयिक अधिकारियों को जाधव तक पहुँच दी जानी चाहिए। इस न्यायालय का एक महत्वपूर्ण ऐतिहासिक फैसला म्यांमार के रोहिंग्या समुदाय के मसले पर भी देखने को मिला। एक छोटे से अफ्रीकी मुस्लिम देश गाम्बिया द्वारा म्यांमार के खिलाफ दायर किया गया। इस मामले में कोर्ट ने म्यांमार को आदेश दिया कि वो अपने यहाँ के रोहिंग्या समुदाय को भविष्य में नरसंहार से बचाने के लिए जरूरी कदम उठाएँ। चागोस द्वीप मामले में भी इस कोर्ट ने द्वीप को मॉरिशस को सौंपने का आदेश दिया। इन सब चर्चाओं से साफ है कि एक ओर जहाँ इस कोर्ट के सामने अनेक चुनौतियाँ मौजूद हैं, वहीं इसके कुछ फैसले वैश्विक शांति और मानवता के लिए मिसाल बने हैं। लेकिन कई देशों द्वारा कोर्ट के फैसले को ताक पर रखने के कारण इसकी प्रासंगिकता पर सवाल खड़े होते रहे हैं। ऐसे में सवाल है कि प्रासंगिकता को कायम रखने के लिए क्या कुछ किए जाने की जरूरत है। असल में इस कोर्ट के नियमों में अपील का प्रावधान नहीं है, लिहाजा कोर्ट के फैसले से असंतुष्ट देश अपील के जरिए अपने पक्ष को दोबारा रख पाने में नाकाम रहते हैं। ऐसे में कोर्ट के फैसले से आहत देश इसके फैसले को मानने से ही इनकार कर देते हैं, क्योंकि वे जानते हैं कि कोर्ट के सामने अपनी बात रखने का उन्हें दोबारा मौका नहीं मिल सकता। इसलिए इस नियम में संशोधन करके अपील के प्रावधान को शामिल करना बेहद जरूरी है। इसके लिए ICJ में सुधार के लिए संयुक्त राष्ट्र द्वारा पहल शुरू करने की दरकार है। इस दिशा में संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकता है। संयुक्त राष्ट्र के सबसे मजबूत निकाय होने के चलते सुरक्षा परिषद की पहल बेहद जरूरी है, ताकि दुनिया के शक्तिशाली देश सर्वसम्मति से कोर्ट की प्रासंगिकता बरकरार रखने के लिए फैसले ले सकें। इसके अलावा ICJ में जजों की संख्या बढ़ाने पर भी विचार करना चाहिए, ताकि ICJ में लंबित मामलों की सुनवाई जल्द जल्द हो सके और लंबित मामलों की संख्या में कमी आए। इस न्यायालय को वैश्विक समाज के सामने मौजूद चुनौती जैसे कि आतंकवाद, पर्यावरण संरक्षण और युद्ध अपराध जैसे मसलों पर जाँच के लिए और शक्तियाँ दिए जाने की जरूरत है। आइए अब नोट करते हैं आज का सवाल। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय यानी ICJ क्या है? इसकी प्रासंगिकता पर उठ रहे सवालों के कारणों को स्पष्ट करें।